तो इस विए अच्छाइब करते हैं फिर हम लोग जो है वो लेक्शर को आगे कंटीनियों करते हैं जो बात हम लोग कर रहे थे सेंसिटिविटी और गल्वानोमेटर का सेंसिटिव होना उना टीक है बस एक दो मिनट बिटा स्टार्ट कर रहे हैं ताकि जो रहे गए हैं स्टुरेंट्स वो भी आ जाएं जॉइन कर लें तो फिर हम लोग लुक्स को आगे से कंटीनियू कर लेते हैं अब हम लोग बिटा जिस भागे से डिसकस करते हैं मेरे साथ दुबारा से पॉइंट को समझेगा हम लोग क्या बाट डिसकस कर रहे थे हम लोग कह रहे थे कि भाई अगर आपके पास सेंसिटिविटी जाद है लास्ट इम जड़ा इसको रिपीट करेंगे मेरे साथा आइडि कք良 Layer ंइसको उने, दिए करण के लिए कउए कर्ण क्यें कितना लगा था 50 मिली एंपेर हमने, डिसाइड कियाता 22 के लिए करंट को зв portions जादा देना पड़ रहा है और जो ए उसकी unit deflection के लिए कम current देना पड़ रहा है तो वो ज्यादा sensitive है अब sensitivity अलग है और sensitive होना अलग है sensitivity का मतलब है वो current जो unit deflection के लिए आप दे रहे हो और sensitive होने का मतलब यह है कि अगर वो ज्यादा current ले रहा है तो बिटा जल्दी से चैड़ बॉक्स में clear लिखे ताकि हम लोग फिर आगे इसका formula देख सके तो sensitivity अलग है, गलवानोमेटर का sensitive होना अलग है यहां दर की बात कर रहा है तो जल्दी से चैड़ बॉक्स में clear लिखे अब याद रखेगा कि अगर किसी गलवानोमेटर की sensitivity जादा है तो बिटा वो कम sensitive होगा और अगर sensitivity कम है तो वो जादा sensitive होगा दोनों को mix up मत कीजेगा तो majority student ने यह बात बताई चैड़ बॉक्स के अंदर के उनको यह बात आपके पास clear है तो sensitivity जादा गलवानोमेटर कम sensitive और sensitivity कम तो गलवानोमेटर जादा sensitive तो अब आपने यह बात याद रखने है जब आप से MC के उमें पूछा जाएगा तो बिटा पहले ज़रा देख लीचेगा कि वो बात किसकी कर रहे हैं sensitivity की बात कर रहे हैं यह बात कर रहे हैं दोनों का मतलब अलग अलग है अब इसके बाद बिटा आप इसका formula देखेगा और फिर आगे हम लोग एक दो बाते और discuss करेंगे और फिर उसके बाद हम लोग जो है वो lecture को end करेंगे तो अब ज़रा एंडिंग की तरफ जा रहे हैं बिटा ज़रा terms देख लिएगा sensitivity का formula क्या बना s is equals to i upon theta sensitivity का formula है s is equals to i upon theta अब इसके लिए सारे ज़रा screen पर देखते जाएगा s is equals to i upon theta s के कहला रहा है आपके पास sensitivity कहला रहा है अब ज़रा याद करो थोड़ी देर पहले हमने एक formula पढ़ा था और वो formula क्या पढ़ा था i is equals to c upon b na और साथ में क्या चल रहा था theta ठीक है मैं एक और formula arrange कर रहा हूँ terms सीखेगा ज़रा i is equals to c upon b na into theta अब i upon theta को अलग कर लो जब i upon theta को अलग करोगे तो यहाँ पर क्या चलेगा बिटा c upon b na ठीक है i upon theta लग कर लो तो क्या बनगा c upon b na अच्छा अब यह जो i upon theta है बिटा यह खुद sensitivity कहला रहा है क्योंकि sensitivity is the amount of current to produce unit deflection तो i upon theta खुद s के बराबर है तो s किसके बराबर हो गया c upon b na तो आपने sensitivity का यह formula भी याद कर लेना है sensitivity का मैं यह formula भी लिख सकता हूँ s is equals to c upon b na sensitivity is equals to s is equals to c upon b na तो यह sensitivity का बिटा दूसरा formula गया इसको focus कीजेगा आप इस formula को इस तरह से भी लिख सकते हैं तो यह बात भी आपको clear हो रही होगी पहला formula का बनाया s is equals to i upon theta दूसरा formula का बनाया sensitivity का c upon b na mc के मैं यह बात पूछी जाती है sensitivity का formula बताईए तो आपको याद कर लेना है कि sensitivity बराबर है c upon b na के देखे बटा यह formula याद रखेगा अब आप लोग मेरे सारा last की दो बाते देख्यां से सुनेगा अगर मुझे galvanometer को जादा sensitive बनाना है sentence पक कीजिएगा क्या कह रहें, galvanometer को जादा sensitive बनाना है तो हमें sensitivity को कम करनाफेगा अगर मैं sensitivity को कम कर देता हूँ तो galvanometer जादा sensitive होगा और अगर sensitivity कम करने हैं, तो ये पूरा factor कम से कम करेंगे, अगर ये factor कम हो गया बिटा, तो sensitivity कम हो गई, और sensitivity कम हो गई, तो galvanometer आपके पास more sensitive हो जाएगा, तो ये बात याद रखेगा, अगर आपने C upon BNA को कम कर दिया, sensitivity कम हो गई, और sensitivity कम हो गई, तो galvanometer जादा sensitive होगा, ठीक ह और अगर मैं इस ratio को, इस ratio को बढ़ा देता हूँ, तो ये ratio बढ़ेगा, तो जो sensitivity है, वो भी बढ़ जाएगी, और अगर sensitivity बढ़ गई, तो galvanometer आपके पास less sensitive हो जाएगा, तो आप से MCQ मैं ये बात पूछी जाती के galvanometer को जादा sensitive बनाने हैं, तो क्या करें, आप कहेंगे जा जादा sensitivity, जादा galvanometer, लेस sensitive, तो sensitivity और sensitive होना galvanometer का दोनों अलग अलग बात हैं, तो बिटा अब ये बात आपने याद रखनी हैं, तो आप जरा ये point पढ़िएगा जरा, हम last में क्या points लिख रहे हैं, इन points पर जरा focus कीजेगा, हमने sensitivity और galvanometer के sensitive होने के बारे में, दो points लिख phases और vice versa, vice versa का मतलब यह हुआ, कि अगर आपने galvanometer को कम sensitive बनाना है, तो इस ratio को आप क्या करो बढ़ा दो, और फिर unit of sensitivity, तो बिटा आप जरा चेक कीजे, sensitivity का unit बनाना है, जब आप इसका unit बनाओगे, तो i current है, current का unit आपके पास क्या होता है, ampere, और फिर theta, आपके पास angular displacement है, और इसका unit होता है, radian, तो ampere पर radian unit किसका होगा, sensitivity का, ठीके बिटा, तो अब जल्दी से chat box में मुझे बताईए, कि यहां तक की बात आप लोगों को clear हो गई, जल्दी से बताईए, गिल्वानometer का पूरा topic पड़ा, construction, working, principle वगएरा हम लोगोंने discuss कर लिया, अब जल्दी से chat box में बताई, यहां तक की बात clear है, तो chat box में clear लिख दीजेगा भई, गिल्वानometer हो गया, construction हो गया, प्रिंसिपल हो गया, और इसके बाद बिटा जी हम लोगोंने sensitivity के topic को भी discuss कर लिया, ठीक है बिटा, गुर्द, तो बिटा, आप लोगों के पास यह topic गिल्वानometer का पहल करवा दोगा, अब यह बड़ा सवाल होगा, इसके बाद दो छोटे सवाल है, बलके तीन छोटे हैं, वो बड़े सवाल नहीं है, एक एम मेटर डिसकस करना है, एक वोल्ट मेटर डिसकस करना है, तो इसी तरह से हम लोग online class रख लेंगे बिटा, अच्छा, आप मुझे एक एक regular में चेप्टर चल रहा है, यहाँ पर भी चलेगा ताकि जो topics हैं, वो clear हो जाएं, ठीक है, सही है भाई, तो बिटा, आप लोग और एक और बात बात, सही है, good, thank you बिटा, और सारे कोशिश कीजिएगा, कि आप लोगे classes off ना करें, क्योंकि अगर बात में record तो मैं कर रह है, तो बाकि इंशाला फिर हम लोग coming class में नेक्स topic के साथ discuss करेंगे, तब तक के लिए विटा, अलाफिस, कि आपोधिस, मैं सभ lower, बास्ते के इंशाला जाए, कि अबुओाए, अलाफिस, क्योंकि अजको फिर कि दिए, भूपनाता, सही है, विडिएतायैन फिर विए, बातician अलाफिस, kang सानला हम इज़दायों एक पणioni, आप रह एक दिए, करेंसे जोगको बाकिर, दाल, अलाफ